साथ्यों जैभीम, मैं स्नेहां अब सभी का स्वागत करती हूँ दाथिंग पर आज हम बात करेंगे बहुजन समाज पार्टी उत्तर प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष भीम राजबर और उनके प्रदेश में चल रहे धुआधार दौरे के बारे में जैसा कि आप सभी को मालूम है कि बसपा यह एक राष्टिय पार्टी है और बीएस्पी की राजनेतिक प्रयोग शाला उत्तर प्रदेश है जहां बहन मायावती जी अपने सोशल इंजिनेरिंग के जरिये राजनेतिक प्रयोग करती है बहन मायावती जी ने जबसे भीम राजबर इने उत्तर प्रदेश का प्रदेश अध्यक्ष बनाया है राजबर इन्होंने दिन रात एक कर दिया है और खाक छान रहे है उत्तर प्रदेश के कोने कोने की OBC समाज, दलिट समाज, मुस्लिम समाज का भाई चारा बनाने का काम कर रहे है कभी गाजिपुर, कभी सहरनपुर, तो कभी गोंडा, तो कभी गोरकपुर वो BSP करे करताओ, एवब बसपा शाशनकाल में BSP ने किये हुए काम किनाते है और कहते हैं कि 2022 में BSP नेत्री बहन मायवती मुख्यमंत्री बनेगी इसके लिए सभी कार्यकरता कमर कसकर अभी से तैयारी में लग जाए वे आगे कहते हैं कि मान्यवर कांशराम सहब के अनुसार 21 वी सदी हमारी है और अब बहुजनों की बारी है OBC समाज के हजारों लोग उनके कारेकरम में आकर बहुजन समाज पार्टी से जुड़ते जा रहे हैं भीम राजबर इनके काम से विरोधी खेमे में हलचल मची हुई है यहां यसी OBC और मुस्लिम भाईचारा 2022 तक्तिका रहा तो सच में 2022 में बीएस्पी की ही सरकार बनेगी ऐसी आहट आने लगी है समाज के बेटे को इस 22 करोड़ की अबादी वाले प्रदेश का बहुजन समाज पार्टी का प्रदेश अदेश बनाके जो कार करता हूं और पिछली जाते में भलोसा चिताया है मैं यकीन दिलाता हूँ आज गोरगपूर की इस कुम्री हुजन सलाप के इस जो करोड़ को देखते हुए कि मान्यवेंजी आप संधर्स करें हम आपके साथ है और 2025 में आपको उतर प्रदेश में पांचवी बार मुक्यमंत्री बनाके है दम लेंगे इस बात का मैं आज बने रहे दाथिंग के साथ आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताए जै भीम जै भारत